बड़ा हिस्सा इस तरह का है कि हमारे देश में हर किसी को एक ईश्वर चाहिए। अब अंबेडकर को भी अंबेडकर के विचारों को चेतना के स्तर पर ले जाने के बजाय लोग उनको भी एक महिमा मंडन करने लगे हैं, उनको भी एक मूर्तियों में ढालने लगे हैं।
विद्यार्थियों के बीच में BABA SAHAB AMBEDKAR के पठन पाठन को लेकर, उनके चिंतन मनन को लेकर जो उन्होंने अनुभव किया और जो उन्होंने अपने कार्य क्षेत्र में अपने जीवन में अपनाया, वह विद्यार्थी उसको पढ़कर उनका ज्ञान बोध हो और वह एक अच्छे नागरिक बने। वह उन सब चीज़ों का विरोध करें जो खुद डॉक्टर अंबेडकर ने झेला था।
तो ऐसे ऐसे जो सेमिनार वगैरह होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सेमिनार का एक उद्देश्य ये होता है कि किसी के प्रति सच्चाई को सामने लाना। अब कुछ लोग अंबेडकर के विरोधी हैं, कुछ लोग गांधी को गाली देते हैं, कुछ लोग नेहरू को गाली देते हैं, यानी एक डिस्कोर्स अलग दिशा में जा रहा है। तो इस आप भगवान श्री राम का नारा लगाते हैं, एक दूसरे को मारते हो, मंदिर मस्जिद तोड़ोगे, दूसरे को कहोगे है, भगवान के आदर्शों को तो जानो पहले।
कि इक्कीस हजार ग्रेजुएट लोगों की जो दिमागी संपदा होगी इकट्ठा अंबेडकर साहब ने साहब। लेकिन भारत अभी भी सभ्यता के मामले में अंधा, लंगड़ा, लूल्हा और अपाहिज की स्थिति में है। इससे उठने के लिए अंबेडकर के विचारों को, उसके प्रदेय को स्वीकार करना पड़ेगा और उनके विचारों पर चलना।
नमस्कार साथियों, मैं ब्रजमोहन, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। इस वक्त हूँ मैं दयाल कॉलेज क्या लोधी रोड दिल्ली में। तो हमारे साथ उपस्थित हैं डॉक्टर राजकुमार जी, जो, जो श्यामलाल कॉलेज दिल्ली के प्रोफेसर हैं। उनसे बात करते हैं। यहाँ पर दयाल कॉलेज में एक बहुत ही भव्य प्रोग्राम हुआ है AMBEDKar JAYANTI को लेकर। तो जानते हैं सर, क्या उद्देश्य रहा इस प्रोग्राम का?
आ, इस आ, प्रोग्राम का उद्देश्य था कि जो नए विद्यार्थी हैं, जो अभी कॉलेज में आए हैं, आ, उनमें अंबेडकर को लेकर किस तरह की समझ है, उनकी चेतना कैसे विकसित की जाए, उनको कैसे अंबेडकर के साहित्य से जोड़ा जाए और अंबेडकर की आ, जो थॉट है, उनका जो, उनकी जो समझ है, उनकी जो दृष्टि है, उनका जो सिद्धांत है, उनका जो विचार है, वो बच्चों तक पहुंचाया जाए। यही उसका एक उद्देश्य था और बच्चों ने इस दिशा में बड़ा महत्वपूर्ण काम किया कि बच्चे अंबेडकर और अम्बेडकरवादी विचारों से संबंधित साहित्य और दृष्टि पर खुद तैयार होकर आए और उन्होंने पर्चा पढ़ा। ये एक तरह से नए छात्रों में, नए बच्चों में एक नई तरह की जागृति भी।
सर, क्या कुछ परिवर्तन आया है? एक समय था जब BABA SAHAB को जीते जी BHARAT RATN नहीं दिया, जबकि देश आज़ाद होने के लगभग नब्बे के दशक तक नहीं दिया गया। आज एक होड़ मची हुई है, तमाम राजनीतिक पार्टियां हों या सामाजिक संगठन हो, तो क्या कुछ बदलाव आपने देख, आपको देखने को मिला है?
देखिए, इस बदलाव को अगर आप देखेंगे तो थोड़ा ऐतिहासिक दृष्टि से आपको देखना पड़ेगा। अम्बेडकर एक बहुत कद्दावर नेता थे भारत के, लेकिन 1990 तक उनका, उन पर लिखी गई, उनके सिद्धांतों पर लिखी गई, उनके विचारों पर लिखी गई कोई भी बड़ी और मुकम्मल किसी समाजशास्त्री या किसी राजनीतिक शास्त्री के द्वारा लिखा, लिखी गई रचनाएं आमतौर पे देखने को नहीं मिलती। यही कारण है कि समाज में आ, उनके बारे में जो अवेयरनेस जाना चाहिए था वो अवेयरनेस नहीं गया। लगभग नाइन्टीज़ के आसपास में जब भारतीय राजनीति में बदलाव आता है और नए ढंग से आरक्षण की मांग उठती है, तो इस वजह से नए ढंग से अंबेडकर का भी पुनर्मूल्यांकन होना शुरू होता है। आप देखें कि जो काशीराम का जो पूरा आंदोलन है, जो महाराष्ट्र का आंदोलन है, वो धीरे धीरे करके उत्तर भारत में फैलता है। जब वो महाराष्ट्र से उत्तर भारत तक का जब सफ़र शुरू होता है तो एक नए तरह की राजनीतिक चेतना जागती है और इसी राजनीतिक चेतना जागने की वजह से अब अंबेडकर के बारे में नए ढंग से विचार होने लगा, नए ढंग से पढ़ा जाने लगा, उनके आ, उनके बहुत सारे फैक्ट्स और तथ्यों को आ, जानने की पहल शुरू हुई। तो ये एक आ, आप कह सकते हैं कि थोड़ी देर हुई, लेकिन वो उसने अपनी एक जब राजनीतिक ज़मीन तैयार कर ली, तब उनके अन्य दूसरे जो साहित्यिक जो विचार थे या वो उभर कर सामने आए।
क्या लगता है सर, जैसे BABA SAHAB की जय जयकार तो लगभग सभी करें, पूरे देश भर में धूमधाम से मनाई जाती है BABA SAHAB की जयंती, लेकिन जो ज़मीनी स्तर पर क्या बदलाव है?
देखिए, ज़मीनी स्तर पर बदलाव है, लेकिन जो अपेक्षित बदलाव की हम उम्मीद करते हैं वो उसमें ज़रूर कमी है। क्योंकि गांधी हों या अंबेडकर, उनके जो सिद्धांत और उनके जो विचार थे, उन उनकी जो चेतना फैलाने की या समाज को जागरूक करने की जो का जो पक्ष था, वो दरअसल राजनीतिक लाभ और अवसर की वजह से वो काफ़ी दब गया। एक बड़ा हिस्सा इस तरह का है कि हमारे देश में हर किसी को एक ईश्वर चाहिए। अब अंबेडकर को भी, अंबेडकर के विचारों को चेतना के स्तर पर ले जाने के बजाय लोग उनको भी एक महिमा मंडन करने लगे हैं, उनको भी एक मूर्तियों में ढालने लगे हैं। आप याद करें कि मायावती ने ये कहा था कि हमें अपने शासनकाल में कि हमें अंबेडकर की 1500 मूर्तियाँ बनानी है। तो दरअसल एक मूर्तियों के समानांतर आप मूर्तियाँ बनाने के बजाय उनके विचारों को बढ़ाना, उन नए शोध संस्थान डेवलप करना और उसको ईमानदारी से लागू करना ज़्यादा उचित है, जिससे कि हम BABA SAHAB के विचारों को आगे बढ़ा सकते हैं, ना कि एक धार्मिक अनुष्ठान या कर्मकांड की तरह लेने के बजाय।
थैंक यू सर आपका समय देने के लिए। यहाँ पर और भी साथी हैं, उनसे जानना चाहेंगे। सर, सर क्या नाम है आपका? सर जी सर, आप यहाँ पर जो जयंती मनाई गई है, जयंती BABA SAHAB की जयंती के उपलक्ष्य में, तो क्या मतलब देखने को मिला यहाँ पर, क्या उद्देश्य थे इस प्रोग्राम में?
जी, राजेश राव नाम है। जी जी, देखिए, एक प्रमुख उद्देश्य तो ये है कि जो विद्यार्थी हैं प्रथम वर्ष के, द्वितीय वर्ष के, तृतीय वर्ष के विद्यार्थियों के बीच में BABA SAHAB AMBEDKAR के पठन पाठन को लेकर, उनके चिंतन मनन को लेकर जो उन्होंने अनुभव किया और जो उन्होंने अपने कार्य क्षेत्र में अपने जीवन में अपनाया, वह विद्यार्थी उसको पढ़कर उनका ज्ञान बोध हो और वह एक अच्छे नागरिक बने। वह उन सब चीज़ों का विरोध करें जो खुद डॉक्टर अंबेडकर ने झेला था, और वह एक अच्छे नागरिक, एक देशभक्त नागरिक, एक तर्कवान व्यक्ति और एक अच्छे विद्यार्थी के रूप में समाज और राष्ट्र का भला करें।
जी सर, थैंक यू आपका समय देने। और भी उपस्थित हैं सर, आप विभाग अध्यक्ष, थैंक जी।
मैं यहाँ का विभाग अध्यक्ष हूँ, डॉक्टर चितरंजन कुमार।
तो सर आप तो लगातार यहाँ पर रहे हैं कॉलेज में, जो माहौल है पिछले कुछ वर्षों को में जो छात्रों की जो सोच थी और आज की जो सोच है, उसमें क्या बदलाव देखने को मिला है?
देखिए, बदलाव अभी क्या है ना कि एक उथल पुथल का दौर से गुजर रहा है और समाज में तो बहुत सारी विचारधाराएं भी होती है और कॉलेज क्या है उसका एक नर्सरी होता है और हमें बच्चों को एजुकेट करना है, तो ऐसे ऐसे जो सेमिनार वगैरह होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सेमिनार का एक उद्देश्य ये होता है कि किसी के प्रति सच्चाई को सामने लाना। अब कुछ लोग अंबेडकर के विरोधी हैं, कुछ लोग गांधी को गाली देते हैं, कुछ लोग नेहरू को गाली देते हैं, यानी एक डिस्कोर्स अलग दिशा में जा रहा है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हमें पहले अंबेडकर के विचारों को जानना ज़रूरी है और हम इसको तभी जानेंगे जब हम उसका डीपली अध्ययन करेंगे। किसी की सुनी सुनाई बातों के आधार पर अगर हम परसेप्शन बना ले कि अंबेडकर ये था, अंबेडकर गलत आदमी था, अंबेडकर वो था, हमें उसको जानिए, या गांधी गलत था या नेहरू गलत था। जो ये ट्रेंड चल रहा है इसमें वर्तमान समय में ये ट्रेंड चल रहा है, जो जो महापुरुषों है उस सारे जितने भी महापुरुष हुए हैं जिन्होंने देश के लिए, देश के विकास में, देश के निर्माण में बहुमूल्य योगदान दिया है, उन सब का चरित्र हनन या उनके विचारधारा को खंडित करने की कोशिश हो रही है। ये व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी पे जो चल रहा है ना, खेल चल रहा है, तो इन सब चीज़ों के लिए कॉलेज एक माध्यम है, क्योंकि कॉलेज के बाद जब बच्चे जब जाते हैं ना, वो राजनीति में जाए या समाज में जाए या कहीं नौकरी के क्षेत्र में जाते हैं, तो उनके प्रति एक अलग जो सच्चे जो टेम्परामेंट का डेवलपमेंट होता है।
गवर्नमेंट तो तमाम कॉलेज यूनिवर्सिटी में भागवत गीता और रामायण पढ़ाने के लिए कोर्स लागू कर रही है, उससे क्या बदलाव आएगा?
वो आप गीता पढ़ाइए, हर चीज़ में अच्छाई चीज़ होती है, लेकिन आप उसको भी तो डीपली अध्ययन कीजिए। आप भगवान श्री राम का नारा लगाते हैं, एक दूसरे को मारते हो, मंदिर मस्जिद तोड़ोगे, दूसरे को कहोगे है, भगवान के आदर्शों को तो जानो पहले। भगवान राम क्या थे? मर्यादा पुरुषोत्तम थे। वो सबरी देखिए, जहाँ लोगों ने उसको एक साइड में बहिष्कृत कर दिया था, वहाँ जाके उसका उद्धार करते हैं, अहिल्या का उद्धार करते हैं। निषाद राज उनके मित्र थे, उनके सारे सेना कौन थे? बंदर और भालुओं की सेना थी। तो राम के आदर्श को तो अपनाओ भाई,
तो कहीं ना कहीं जय श्री राम सीता सीताराम को चेंज करके जय श्री राम कर दिया गया है।
जय श्री राम भी करो, राम के आदर्शों को मत भूलो।
लेकिन एक जो मीडिया में हम भी देखते हैं, आप भी देखते हो, मतलब जब जब मीडिया में भी खबर आती है तो जय श्री राम देख के समझते हैं कि जय श्री राम के नारे लगाए गए, तो लगता है कोई ना कोई घपला या कोई घटना जरूर हुई है।
नहीं, ओ जबरदस्ती नारा लगाओ कि भाई जय श्री राम बोलो, अरे राम हमारे दिल में बसते हैं। ये नारा लगाने से राम तो हम, हम राम के नहीं हो गए ना। राम के आदर्श को आत्मसात करो, दिल में रखो, दिल में संजो के रखो और उनके आदर्शों को पालन करो। ये दिक्कत क्या होती है? जानकारी का अभाव। आप गीता की तो बात करते हैं, गीता कितने लोगों ने अध्ययन किया है? जो लोग व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी चलाते हो, क्या गीता का अध्ययन किए कि गीता का क्या शिक्षा है, गीता का क्या सार है? रामचरितमानस का उन्होंने अध्ययन किया है क्या?
जी सर, थैंक यू आपका समय देने के लिए। यहाँ पर और भी सर हैं, क्या नाम है सर आपका?
जयपाल सिंह।
जी सर, तो यहाँ पर एक बहुत ही भव्य प्रोग्राम मतलब विचार गोष्ठी BABA SAHAB के जन्मदिन पर मनाई गई उपलक्ष्य में, क्या मतलब बदलाव हुआ है पिछले दिनों में, पिछले कुछ वर्षों में और आज के मौजूदा हालातों में?
बदलाव तो दिखाई पड़ रहा है कि आप जिस विचारक पे और जिस समाज सुधारक पे इतने वर्षों से बातचीत आप नहीं कर रहे थे। देखिए, मेरा अपना मानना है कि किसी भी व्यक्ति का या किसी भी चरित्र का जो मूल्यांकन होता है वो मरने के सौ वर्षों के बाद मूल्यांकन होता है, क्योंकि जब तक कोई विभूति या जब तक कोई कर्ता जीवित होता है तो उसके सामने प्रतिपक्षियों की एक बहुत बड़ी जमात होती है, उसके ईर्ष्यालु मित्रों की एक जमात होती है। सामाजिक संरचना में हो, हो रहे उतार चढ़ाव की वजह से उसका सही मूल्यांकन नहीं होता, लेकिन मरने के सौ वर्षों के बाद वास्तव में मूल्यांकन होता है। और पंडित रामचरण शुक्ल कहते थे कि कर्म ही स्मारक है। आज हम AMBEDKAR साहब को याद करते हैं तो मैं तो यह मानकर चलता हूँ कि उनका कर्म ही स्मारक है। दूसरी बात, कि अंबेडकर साहब के संदर्भ में मेरी अपनी राय है कि इक्कीस हजार ग्रेजुएट लोगों की जो दिमागी संपदा होगी इकट्ठा अंबेडकर साहब में। साहब के, के संदर्भ में जो गांधी बनाम अंबेडकर और तमाम चीज़ों को लेकर जो बवाल मचाया गया मूल्यांकन को लेकर, देखिए अंबेडकर साहब कितने अच्छे इंसान और नेक दिल हृदय के व्यक्ति थे कि गांधी की जब मृत्यु होती है तो अंबेडकर पहली मर्तबा यह कहते हैं कि आज तक मुझे गांधी पसंद नहीं थे, परंतु उनके मरने के बाद मैं गांधी को राष्ट्रपिता मानता हूँ। इसका एक मूल कारण यह है कि वही गांधी है जिसको किसी पद का मोह नहीं था। कबीर भी एक पंक्ति कहते हैं, कहते हैं कि जाके कछु न चाहिए ते शाहन के शाह, जिसको कुछ भी नहीं चाहिए वही वास्तव में वास्तव में बादशाह होता है। हमारे अंबेडकर साहब को कुछ नहीं चाहिए था। अंबेडकर साहब तो वैसे व्यक्ति थे जो समाज के नीचे, सबसे नीचे कराहते हुए व्यक्ति के तकलीफों को, उसके दुख को, उसकी विषमताओं को, उसका असमानताओं को पहचानते थे। यह पहला ऐसा व्यक्ति दिखाई पड़ता है जो उनके लिए संघर्ष करता है। अब इतिहास में जब भी कोई इतिहास बनाया जाएगा, इतिहास के पन्नों को आप पलटेंगे तो अंबेडकर साहब का नाम किस रूप में आप लेंगे? वह एक ऐसा व्यक्ति जो वास्तव में मानवता के लिए आगे आया, मानवता के लिए रास्ता बनाया, मानवता के लिए जो है संविधान बनाया। आज राजकुमार जी बोल रहे थे, आप भी बहुत जतन से, बहुत धैर्य से सुन रहे थे। आपको अंदाज़ा लग रहा होगा कि लगभग दो घंटे लगातार वो बोलते रहे और पूरी सभा, विद्यार्थियों की भी सभा, बौद्धिक लोगों की भी सभा, जन बुद्धिजीवियों की सभा भी भरी रही, कोई उठकर नहीं गया। इसका मतलब अंबेडकर की अपनी बौद्धिक संपदा थी जिसको लोग सुनना चाहते थे, समझना चाहते थे, और अंबेडकर की बौद्धिक संपदा और ताकतों के वजह से ही लोग उनके प्रति आकर्षित हुए और आकर्षण के कारण इतने देर तक सुनते रहे, कोई भी उठकर नहीं गया। तो आप उठकर कब कब नहीं जाते हैं, जब तब जाते हैं जब उनमें कोई ताकत होती है। दूसरी बात कि अंबेडकर साहब जब तक जीवित रहे और मरने के बाद भी राजनीतिक पटल पे भी देखिए या सदन में भी देखिए, सभाओं में भी देखिए, कहीं भी आलोचना आलोचना तब होती है किसी भी व्यक्ति की जब उसके पास कोई शक्ति होती है। शक्तिशाली व्यक्ति कहीं की ही आलोचना होती है और उसका ही विरोध प्रतिरोध होता है। कभी भी कमजोर इंसानों का विरोध प्रतिरोध आलोचना उसकी नहीं होती।
बिल्कुल सर, मैं लास्ट सवाल करूँगा, आने वाले जो AMBEDKar JAYANTI के उपलक्ष्य में जो समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं आप अपनी तरफ से?
समा, समाज को तो मैं यही कहना चाहता हूँ और समाज के बारे में, राष्ट्र के बारे में कि बड़े बड़े संत महात्माओं का की चौपाइयाँ दो हैं, इसलिए लोग याद करते हैं कि वो जो बोलते थे वैसा आचरण का निर्वाह करते थे। आज लोग जो बोलते हैं वैसा आचरण का निर्वाह नहीं करते। अंबेडकर साहब तो सबके दिलों में, सबके मन मस्तिष्क में, सबके हृदय में अवस्थित हैं, उपस्थित हैं और लेकिन आपको, आपको उनके, उनके विचारों चारों क्या आजी, आजी ऐसा में, में बात की बात की जा रही है, लेकिन भारत अभी भी सभ्यता के मामले में अंधा, लंगड़ा, लूल्हा और अपाहिज की स्थिति में है। इससे उठने के लिए अंबेडकर के विचारों को, उसके प्रदेय को स्वीकार करना पड़ेगा और उनके विचारों पर चलना होगा।
जी सर, धन्यवाद आपका समय देने के लिए। तो साथियों, ये थे हम दयाल सिंह कॉलेज लोधी रोड दिल्ली में। यहाँ पर AMBEDKar JAYANTI के उपलक्ष्य में बहुत ही भव्य प्रोग्राम हिंदी विभाग अध्यक्ष हिंदी विभाग द्वारा किया गया। तो आपको भी, आप सभी दर्शकों को भी AMBEDKar JAYANTI की हार्दिक मंगल कामनाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इसी आशा और उम्मीद के साथ कि आप भी डॉक्टर BABA SAHAB AMBEDKAR के विचारों को मानेंगे। आपसे विदा चाहते हैं, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार।